Good evening friends, welcome है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल्स में। आज हम लोग क्लास सेवन्थ की शुरुआत करने वाले हैं transportation in animals and plants की, जो कि हमारा बायोलॉजी का चैप्टर्स है, जहां पे आप सीखेंगे जो TRANSPORTATION होते हैं ऑर्गेनिज्म लाइक ह्यूमंस और जो प्लांट्स हैं वो कैसे होते हैं। तो हम लोग देर ना करते हुए आइए हम लोग बात करते हैं थोड़ा सा टॉपिक पे। तो सबसे पहले इसमें ये समझना है जो TRANSPORTATION वर्ड दिया गया है sir, what does it means. आप ये वर्ड से फैमिलियर हैं, TRANSPORTATION वर्ड समझते होंगे। जब कोई सब्सटेंस एक जगह से दूसरे जगह मूव करता हो तो हम लोग कह सकते हैं TRANSPORTATION। बट अगर हम लोग बात करते हैं दो हायर ऑर्गेनिज्म में, एक हम लोग बात करेंगे एनिमल्स में और एक बात करेंगे प्लांट्स में। तो एनिमल्स में कैसे TRANSPORTATION होता है, अब हम लोग बात करेंगे TRANSPORTATION का मतलब थोड़ा इंटरनली समझना है। हमारे बॉडीज में बहुत सारे है ना प्रोसेसेस हो रहे हैं, तो जो भी प्रोसेसेस हो रहे हैं उसमें हम लोग समझेंगे किस प्रकार से TRANSPORTATION of materials takes place, है ना। और हम लोग फिर बात करेंगे लास्ट सेक्शन में प्लांट्स की, तो आप ये याद रखेंगे। चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं। सबसे पहला याद कीजिए, हम लोग अगर इंटरनल बॉडी स्ट्रक्चर की बात करें तो हम लोग बने हुए डिफरेंट टाइप ऑफ सिस्टम से। तो हमारे बॉडी में जो डिफरेंट टाइप के सिस्टम्स हैं, अगर हम लोग बात करते हैं सबसे पहले TRANSPORTATION in animals में आपको पढ़ना है फ्रेंड्स सर्कुलेटरी सिस्टम, है ना। अगर हम लोग बात करते हैं सर्कुलेटरी सिस्टम्स की, है ना, ये सर्कुलेटरी सिस्टम बनता कैसे है पहले ये बात करते हैं। आपको ये पता है जो भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो बने हुए हैं सेल से, फिर सेल से हमारा क्या बना हुआ है, टिश्यू बना हुआ है, और टिश्यू से क्या बना हुआ है, टिश्यू से बना हुआ है ऑर्गन, और ऑर्गन से क्या बना हुआ है, ऑर्गन सिस्टम। अब यहां से बात करते हैं ऑर्गन सिस्टम्स हमारे बॉडी में डिफरेंट टाइप्स के होंगे, but they are worked in a together manner और together patterns in which they are coordinated with each other. तो कैसे कोऑर्डिनेट्स हैं, आइए हम लोग बात करते हैं। सबसे पहला सर्कुलेटरी सिस्टम को समझेंगे। तो इसमें जो वेरियस ऑर्गन्स होते हैं, ऑर्गन के बेसिस पे हम लोग थोड़ा सा बात करेंगे ब्लड का, हम लोग बात करेंगे फिर हार्ट का, और फिर बात करेंगे ब्लड वेसल्स का। क्लियर है? अब यहां से समझिए, पहला तो याद करना है the substance which need to be transported. तो हमारा कौन सा सब्सटेंस ट्रांसपोर्ट होगा और बाय विच ऑर्गन्स और बॉडी पार्ट। तो हम लोग बात करते हैं, जैसे एग्जांपल के तौर पे आप समझ लीजिए, मान लीजिए वी ईट समथिंग, कुछ खाना भी खाएं, वो खाना कहाँ चला गया हमारा, डेट इज हम लोग बात करते हैं डाइजेस्टिव सिस्टम में। तो डाइजेस्टिव सिस्टम आप ये न्यूट्रिशन पढ़े हैं सेकेंड चैप्टर में, तो न्यूट्रिशन इन एनिमल्स में मैंने आपको बताया था जो डाइजेस्टिव सिस्टम्स होते हैं वो हमारे माउथ से स्टार्ट हुए और जो हमारा एलिमेंट्री कैनाल था वो टर्मिनेट हुआ एनएस पे। और हम लोग बात करते हैं माउथ से एनएस के बीच में वेरियस ऑर्गन्स आते हैं। जैसे मान के चलिए हम लोग बात करते हैं स्टमक की, तो कुछ भी हम लोग ईट किए कहाँ चला गया, स्टमक में, ठीक है, वहां क्या हुआ, डाइजेशन। फिर फर्दर कहाँ से मूव हुआ स्टमक से, तो हम लोग बात करते हैं इंटेस्टाइन से। अब इंटेस्टाइन से सब्सटेंस क्या हो गया, ये चला जाता है हमारे लीवर के पास, और लीवर से हम लोग बात करते हैं फिर पूरे बॉडी में। तो ये जो TRANSPORTATION है सब्सटेंस की, दैट इज हम लोग बात करें सर स्टमक से इंटेस्टाइन, इंटेस्टाइन से लीवर में, तो ये कैसे जा रहा है, जब एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में ट्रांसफर होंगे उनके बीच का कुछ मीडियम होना चाहिए। तो हम लोग बात करते हैं जो ब्लड है वो कनेक्ट करता है वन सिस्टम कनेक्ट द, हम लोग लिख सकते हैं various systems of the body, various systems of the body. वो बहुत सारे सिस्टम को क्या करते हैं, कनेक्ट करते हैं। जैसे अगर हम लोग बात करते हैं, सपोज ये समझिए, तो जैसे हमारा क्या हो गया digestive system that is intestine से कहाँ चला गया फूड, ये चला गया लीवर में। तो कैसे चला गया, तो ब्लड ने क्या किया, यहां से सब्सटेंस को ट्रांसपोर्ट करवाया, मतलब इंटेस्टाइन से फूड कहाँ आया, ब्लड में, और become the part of blood, फिर ये पूरे बॉडी में सर्कुलेट हुआ। तो बेसिकली जो हम लोग बात किए वो TRANSPORTATION की। अब ये सोचिए हमारे बॉडी में जो भी सब्सटेंस है, जैसे हम वाटर ड्रिंक किए, वाटर भी ट्रांसपोर्ट हुआ, तो वाटर पहले कहाँ गया, डाइजेस्टिव सिस्टम में, फिर हमारा सर्कुलेटरी सिस्टम का पार्ट बना, फिर एक्सक्रीटरी सिस्टम के पार्ट बने। तो इस तरह से हमारे बॉडी में क्या हो रहा है, जितने भी सब्सटेंस हैं, जो भी मटेरियल्स हम लोग टेक करते हैं, चाहे वो ड्रग्स हो, चाहे वो हमारा अल्कोहल्स हो, चाहे हमारा वाटर्स हो, फूड हो, what were be the substance, वो सारे के सारे क्या होंगे, ट्रांसपोर्ट होंगे इनसाइड द बॉडीज। और मेजर जो फ्लूइड है वो हमारा क्या होता है, ब्लड इनटेक करता है। इसमें लिम्फ की भी बात करेंगे थोड़ी सी आगे। तो हम लोग फिलहाल आपको बताने वाले हैं जो TRANSPORTATION होंगे वाया ब्लड। तो आइए हम लोग थोड़ा सा बात कर लेते हैं टाइप ऑफ सर्कुलेशंस की। अब ये चीज समझिए, अगर हम लोग बात करते हैं टाइप्स ऑफ सर्कुलेशंस में, तो ये बेसिकली दो टाइप्स का हो गया। दो टाइप्स में याद रखिएगा, एक हम लोग बात करते हैं क्लोज टाइप की और एक बात करते हैं ओपन टाइप की। अब यहाँ पर समझना है, हम लोग अगर एनिमल्स की बात करते हैं तो जो लोअर्स एनिमल्स हो गए लाइक अर्थवॉर्म हो गए, तो उसमें जो हमारा ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम होगा उनमें क्या होता है, वेसल्स नहीं होते हैं, तो इनके जो सर्कुलेटरी सिस्टम वो कैसे हो गए, ओपन टाइप के। तो लिख सकते हैं इसमें body fluid do not flow in confined vessels they flow in open space. और अगर क्लोज्ड की बात कर सकते हैं तो इसमें लिख सकते हैं body fluid like blood, body fluid like blood, क्योंकि हम लोग बात करते हैं ब्लड का, बेसिकली लिम्फ की अभी बात नहीं करेंगे, बट उनके लिए भी लिम्फेटिक वेसल्स हैं। तो body fluid like blood flow in, हम लोग कह सकते हैं वेसल्स, और ये वेसल्स जो होगा हमारे दो टाइप्स के होंगे, ये सब हम लोग पढ़ेंगे इस क्लास में अभी। तो आप यहाँ पर समझिए, तो जो हमारे सर्कुलेशन के टाइप्स हो गए, अब इसमें क्या करना होता है, हम लोग को वेरियस ऑर्गन्स की जो हम लोग बात करेंगे वन बाय वन, ये सारा पार्ट पढ़ेंगे और फिर समझेंगे ये सारे बॉडी पार्ट्स जो हैं वो कोऑर्डिनेटेड सिस्टम में कैसे काम कर रहे हैं। तो आइए हम लोग शुरुआत करेंगे। सबसे पहला याद करते हैं ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम्स, है ना। आपको बेसिकली ह्यूमन से ही पढ़ना है, जो लोअर ऑर्गेनिज्म है ये हायर क्लास में आप पढ़ेंगे। तो अगर मैं एनसीईआरटी को फॉलो करूं तो आप ये देखेंगे सबसे पहला आपका आता है ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम। अब ये ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम्स क्या है, आइए हम लोग इस पे बात कर सकते हैं। तो आपको पता है जो ह्यूमन है वो हमारे बहुत सारे सेवरल जो हमारे सिस्टम्स हैं उनसे बने हुए हैं। उसमें एक पढ़ना हमारा ब्लड, दैट इज हम लोग सर्कुलेटरी सिस्टम्स की बात करेंगे। तो सर्कुलेटरी सिस्टम्स के मेजर तीन पार्ट्स हो गए, एक हमारा हो गया ब्लड्स, उसके बाद हो गया blood vessels, and then last पढ़ेंगे हार्ट्स। अब ये ब्लड्स क्या होता है, तो ब्लड जो है वो बॉडी फ्लूइड है। आप ये कभी देखते होंगे, कभी हमारा क्या होता है स्किन वगैरह कट हो गया माइनर सा, तो वहां से क्या ऊज आउट होगा, ब्लड। तो कैसे हम समझेंगे कि ब्लड जो है वो बॉडी के किस पार्ट्स में प्रेजेंट है और कैसे वो हमारे बॉडी से बाहर हो जा रहे हैं। आप ये सोचिए, तो हमारे बॉडीज में जो वेसल्स होते हैं वो पूरे बॉडी में डिस्ट्रीब्यूटेड है। तो आप ये सोच सकते हैं जिस प्रकार से हम लोग सर्कुलेटरी सिस्टम्स की बात करेंगे तो वो पूरे बॉडी में क्या होगा, हमारा डिस्ट्रीब्यूटेड है। तो हम लोग अगर बात करते हैं हार्ट्स का, तो हार्ट कहाँ है सर, ये बोलते हैं थोरेसिक रीजन्स में। पूरे बॉडी में क्या है, ब्लड वेसल्स हैं, और उस ब्लड वेसल्स में क्या है, हमारे ब्लड्स हैं। तो ब्लड जो हो गया वो फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यूज हो गया, दैट इज फ्लूइड का मतलब आप जानते हैं जो हमारा क्या होगा, ये हम लोग कह सकते हैं लिक्विड टाइप। तो ये पूरे बॉडी में क्या हो रहे हैं, फ्लूइड कर पा रहे हैं। अब ये समझिए, अगर हम लोग बात करते हैं, जैसे अगर मान के चलिए हमने आपको एग्जांपल दिया, जैसे मान लीजिए हमने बोला आपको कोई कोल्ड ड्रिंक्स, कोल्ड ड्रिंक्स में क्या होता है, स्वीटनर्स भी होते हैं, है ना, तो उसका कंपोजिशन आप समझ सकते हैं, हर चीज का कंपोजिशन होता है। तो हमारे ब्लड्स के भी कंपोजिशंस होंगे। अगर हम लोग बात कर सकते हैं ब्लड का, तो ब्लड बेसिकली बनता कैसे है, आइए हम लोग थोड़ी सी इसकी बात करेंगे। तो ब्लड जगह हम लोग अगर पढ़ें तो फ्रेंड्स आप याद रखेंगे जो हमारा ब्लड है वो ब्लड फ्लूइड टिश्यू है, इसके दो मेजर पार्ट्स हो जाते हैं। एक हो जाता है हमारा प्लाज्मा टर्म है, और एक की हम लोग बात करेंगे तो हम लोग क्या लिखते हैं, कॉर्पसल्स, या फिर आप उसको आसान भाषा में सेल्स भी कह सकते हैं। तो हमारा क्या हो गया, ये सेल्स हो गया। अब यहाँ पर बात समझिए, अगर हम लोग बात करते हैं प्लाज्मा का तो ये 55% है पूरे ब्लड सॉल्यूशंस की, और हम लोग बात करते हैं सेल्स का तो ये कितना हो गया, 45%। अगर मैं बात करूं ब्लड का तो ब्लड सिर्फ एक ही प्लाज्मा और ये ब्लड सेल्स ही नहीं, इसमें सेल्स में भी डिफरेंट टाइप्स हैं। तो आप पढ़ेंगे आरबीसी की बात करेंगे, that is red blood cells, जिसको हम लोग इरिथ्रोसाइट्स भी कहते हैं। फिर हम लोग बात करेंगे डब्ल्यूबीसी की, और हम लोग बात करेंगे प्लेटलेट्स की। तो ये सब वेरियस पार्ट्स हो गए ब्लड्स के। अगर हम प्लाज्मा की बात करें तो प्लाज्मा में क्या होगा, डिफरेंट टाइप्स का प्रोटीन्स भी होता है। और हम लोग अगर बात करते हैं वाटर का तो ये अप्रोक्स 92% हमारा वाटर कंटेंट भी होगा, और जो बच गया हमारा वो 6 से 8% हमारा क्या हो गया, प्रोटीन्स हो गया, और जो माइनर हमारा हो गया वो न्यूट्रिएंट सब्सटेंस प्लाज्मा का ही पार्ट हो गया। तो 1% हम लोग क्या कर सकते हैं, अदर सब्सटेंस, जिसमें हार्मोन्स, सारे विटामिन्स, न्यूट्रिएंट्स सब आ गए, तो हम लोग अदर सब्सटेंस इसको लिख सकते हैं, अदर सब्सटेंसेस। तो ये हमारा ब्लड का पार्ट हो गया। अब यहां से समझना है तो हमारा ब्लड का फंक्शंस भी पढ़ेंगे, तो आप ये जानेंगे कि जिस प्रकार से ब्लड पूरे बॉडी में क्या हो रहा है, सर्कुलेट हो रहा है, तो जो भी इसमें प्रोटीन्स पार्ट हो गए, हमारे जो भी वाटर्स हो गए, अदर सब्सटेंस हो गए, ऑक्सीजन्स हो गए, ये वेरियस पार्ट्स में सर्कुलेट होता है थ्रू ब्लड्स। अब ये आप समझिए, जैसे हम लोग बात करते हैं, हमने भी बताया आपको हमारे बॉडी में क्या है, डिफरेंट डिफरेंट सिस्टम्स हैं और आपस में क्या है, एक दूसरे से कोऑर्डिनेटेड है, कंप्लीमेंट करते हैं एक दूसरे को। तो कैसे करेंगे, तो हम लोग यहाँ पर पहले पढ़ेंगे जो हमारे ब्लड का न्यूट्रिएंट की हम लोग बात किए थे। तो न्यूट्रिएंट्स में फ्रेंड्स आपको याद होगा, अगर हम लोग बात करते थे कार्बोहाइड्रेट का, हम लोग बात किए थे प्रोटीन्स का, हम लोग बात किए थे विटामिन का, मिनरल्स का, ये सब क्या हो गया, ये न्यूट्रिएंट कंटेंट हो गए। और अगर हम लोग बात करते हैं वी रिस्पायर एयर, एयर क्या होता है, एयर में आपको पता है ऑक्सीजन और भी क्या है, नाइट्रोजन है, और भी क्या है, हमारे अदर अदर गैसेस भी है। बट जो बेसिकली रेस्पिरेटरी गैसेस की बात करेंगे वो क्या याद रखना है आपको, ऑक्सीजन। तो हम लोग क्या करते हैं, ऑक्सीजन को इनहेल करते हैं, तो ये ऑक्सीजन पूरे बॉडी में जाता है, है ना। Each and every cells require oxygen to gives energy. तो हम लोग बात करते हैं ऑक्सीजन को क्या चाहिए, तो TRANSPORTATION का एक मीडियम चाहिए। तो ब्लड का पार्ट बन के ये पूरे बॉडी में क्या होंगे, ये सर्कुलेट होंगे। और साथ ही साथ हमारे सेल्स क्या प्रोड्यूस करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड। ये भी क्या होगा, रिमूव होता है हमारे लंग्स के थ्रू। तो ये हमारे पूरे बॉडी से कार्बन डाइऑक्साइड को कलेक्ट करके फ्रेंड्स कहाँ पहुंचा देते हैं, लंग्स तक पहुंचा देते हैं। तो पूरे बॉडीज में आप ये देख पा रहे हैं मेनली जो न्यूट्रिएंट है ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, इसकी TRANSPORTATION के लिए हमारा जो मेजर पार्ट है वो क्या है, वो है ब्लड। तो थ्रू ब्लड हम लोग कह सकते हैं जो भी वेरियस सब्सटेंस होंगे बॉडी में वो सर्कुलेट हो रहे हैं। तो fluid part of the blood is called plasma, हमने आपको बता दिया अभी। और हम लोग बात करते हैं वेरियस सॉल्ट्स हैं, न्यूट्रिएंट्स हैं, जो कि हमारे ब्लड के कंपोनेंट्स में पाए जाते हैं। अब यहाँ से देखिए जो ब्लड सेल्स होंगे, जैसा कि मैंने आपको बताया, जैसे आरबीसी बताया, डब्ल्यूबीसी बताया, प्लेटलेट्स बताया, ये सब क्या है, सस्पेंडेड है। किसमें, तो हम लोग बात कर सकते हैं प्लाज्मा में। तो प्लाज्मा जो हमारा एक तरह से क्या कह दीजिए, आप ये कह सकते हैं कि ये लिक्विड पार्ट हो गया, और जो हमारे सेल्स हैं आप यहाँ से देख सकते हैं, जैसे ये ब्लड क्या हुआ, यहाँ से ब्लड कैपिलरी से फ्लो हो रहा है, तो ये जो राउंड राउंड आपको दिख रहा है आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, है ना, अगर हम लोग बात करते हैं प्लेटलेट्स, ये सब कहाँ, तो येलो कलर का जो प्लाज्मा दिख रहा है आपको, इस येलो कलर के प्लाज्मा में ये सब क्या कर रहे हैं, सस्पेंड है, फ्लोट कर पा रहे हैं। तो ये हमारा मेजर पार्ट हो गया ब्लड का। क्लियर हुआ यहाँ तक? अब हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। तो अब यहाँ से समझिए, तो जो भी हमारा ब्लड का पार्ट था वो हो गया क्लियर। बट इसमें क्या करना होता है, हम लोग थोड़ी सी बात करते हैं। अगर आपसे क्वेश्चंस आ जाए व्हाट इज प्लाज्मा, तो क्या लिखेंगे, तो लिखेंगे plasma is the liquid component of the blood in which most of the blood cells are suspended. यहां तक कोई दिक्कत है? बिल्कुल नहीं। अब यहां से मैंने आपको बताया जो प्लाज्मा होते हैं वो क्या क्या प्रेजेंट होते हैं उसमें, वाटर्स भी प्रेजेंट हैं, और क्या प्रेजेंट है उसमें, लगभग हम लोग कह सकते हैं न्यूट्रिएंट्स होंगे और कार्बन डाइऑक्साइड होंगे, ऑक्सीजन होंगे, ये सारे पार्ट्स भी हो सकते हैं। अब थोड़ी सी हम लोग बात करते हैं सेल्स की, क्योंकि ब्लड में क्या करना है आपको, तीन सेल्स पढ़ने हैं और नाम तो बिल्कुल भी याद रखना है, आरबीसी का, डब्ल्यूबीसी का और प्लेटलेट्स का। तो आरबीसी का फुल फॉर्म हो गया, हम लोग रेड ब्लड सेल्स बोलते हैं, और बायोलॉजी में इसका एक नाम दिया गया है, वो क्या है, इरिथ्रोसाइट्स। ये आप याद रखेंगे, इरिथ्रोसाइट्स। अब यहां से समझिए ये होता क्या है। तो आरबीसी का जो मेजर फंक्शंस है, पहला तो आप समझ रहे होंगे हमारा ब्लड कलर कैसा होता है, तो आप देखते होंगे रेड है। रेड किसके कारण से है? Due to presence of haemoglobin. इसमें एक पिगमेंट प्रेजेंट होता है हेमोग्लोबिन, जिसके कारण से हमारा ब्लड का कलर क्या हो गया, रेड हो गया फ्रेंड्स। अब आप सोचिए जो <coughs> इसमें हमारा हेमोग्लोबिन है, इसका काम क्या है सर, क्या ये रिस्पॉन्सिबल है कलर के लिए? यस। और क्या इसका फंक्शन है? तो हम लोग कह सकते हैं हेमोग्लोबिन जो है वो रिस्पॉन्सिबल है transportation of oxygen and carbon dioxide. अब ये कैसे, तो ये क्या कर सकते हैं आप इसको समझ लीजिए। जैसे क्या होता है, आप अगर बात करें पैसेंजर की, है ना, तो किसी गाड़ी पे क्या होता है, हम लोग कहीं बैठते हैं, फिर अपने डेस्टिनेशन में पहुंचते हैं, फिर हम लोग क्या करते हैं, लीव कर देते हैं बस को, कर देते हैं ना। फिर हमारा अगर वापस आना होता है तो हम फिर अदर व्हीकल को भी हम लोग क्या करते हैं, यूज करते हैं। बट यहाँ पर याद रखना है जो हेमोग्लोबिन है वो हमारा ऑक्सीजन TRANSPORTATION में भी हेल्प है और कार्बन डाइऑक्साइड के TRANSPORTATION में भी हेल्प करता है। तो आरबीसी जो हमारा red blood cells full form हो गया, ये रिस्पॉन्सिबल है TRANSPORTATION of oxygen and carbon dioxide. यहाँ तक याद रखेंगे फ्रेंड्स। अगर मैं दूसरी बात करूँ तो ये क्या करता है, कलर तो देता ही देता है और साथ में हमारा हेमोग्लोबिन क्या कर लिया, बाइंड कर गया किससे, ऑक्सीजन से। अब ये समझिए तो हम लोग कह सकते हैं सर हमारे बॉडीज में जो ब्लड्स होते हैं वो कलर तो दो, तो कैसे कलर की बात करेंगे, एक हम लोग बात करते हैं प्योर रेड कलर की, और एक क्या होता है हमारा जो कलर है वो थोड़ा सा क्या होगा, डिमिनिश कर जाएगा, घट जाएगा, रेडनेस कम हो जाते हैं। कैसे, तो जब ऑक्सीजन से अगर बाइंड करेंगे, ठीक है, तो कलर हमारा क्या रहेगा, पूरा का पूरा रेड रहेगा। और अगर हम लोग बात करते हैं थोड़ा CO2 से अगर बाइंड कर गया हमारा आरबीसी, तो कलर क्या होता है, थोड़ा सा ब्लूइश टाइप का हो जाता है, है ना। तो ये याद रखेंगे ब्लूइश टाइप का। तो आप यहाँ से सोचेंगे कि ये कैसे हो जा रहा है सर, तो आप ये समझिए क्योंकि CO2 और ऑक्सीजन ये दो जो रिस्पायरेटरी गैसेस हैं, इनके कॉम्बिनेशन से आरबीसी क्या कर लिया, अपना कलर चेंज कर लिया। अब देखिए थोड़ा सा हम लोग को बात करना है डब्ल्यूबीसी का और प्लेटलेट्स का। ये होता क्या है, जैसे हम लोग ने क्या किया, फूड को ईट किया, तो फूड के साथ चांसेस हैं जो पैथोजेंस होंगे, जो माइक्रोब्स होंगे, वो भी आपके बॉडी में चले जाएँगे। तो वो बॉडी में जाएँगे, ऐसे मान के चलना है कि मान के चलिए आपके स्कूल में दस बच्चे हैं और दस आपका दोस्त है, एक दोस्त हो सकता है थोड़ा बदमाशी करे और आपके साथ मिसबिहेव भी करे, तो क्या करेंगे आप, उसके लिए अपने क्लास टीचर से शिकायत करेंगे। तो सेम चीज हमारे बॉडीज में जो यूजफुल सब्सटेंस है, जब वो बॉडी में इंटर कर गए तो हमारा बॉडी यूज कर लिया उसको, है ना, डेवलपमेंट में, ग्रोथ में। बट जो हार्मफुल सब्सटेंस थे जब वो इंटर कर गया तो क्या करेगा हमारा बॉडी, तो हमारा बॉडी क्या करता है, with the help of WBC, white blood cell, है ना, जो कि हमारे इम्यून सिस्टम का पार्ट है। इम्यून सिस्टम आप समझ रहे होंगे, डिफेंस मैकेनिज्म है। तो उससे बचने के लिए डब्ल्यूबीसी ने क्या कर लिया, एक तरह से सोल्जर की तरह एक्ट किया और फाइट किया उस पैथोजेंस के साथ, या तो उसको इनएक्टिव कर देगा या फिर किल कर देगा और हमारे बॉडी को डैमेज होने से बचा सकता है। तो हम लोग कह सकते हैं इम्यून सिस्टम का जो हमारे बॉडी में, आ, यूज है बिकॉज ऑफ डब्ल्यूबीसी। अगर डब्ल्यूबीसी ना हो तो इम्यून सिस्टम का जो यूज है डिफेंस वो ही नहीं कर पाएँगे। तो डब्ल्यूबीसी का भी बहुत सारा यूज है। अगर हम लोग बात करते हैं थोड़ा सा फ्रेंड्स प्लेटलेट्स की, प्लेटलेट्स क्या होता है, अभी मैंने आपको बताया, हाँ, जब हमारा क्या होता है माइनर कट हो जाता है, तो माइनर कट में क्या होते हैं, ब्लड ऊज आउट हो जाते हैं। उससे बचने के लिए क्या करना होगा, तो प्लेटलेट्स जो है होते हैं ब्लड के पार्ट्स हैं, वो हेल्प करते हैं। ये स्मॉलेस्ट सेल है ब्लड में, जो कि क्या करेंगे, एक साथ क्लंपिंग करके जुड़ के आपस में जहाँ पे हमारा कट हुआ है वहाँ पे जाके ये क्या करते हैं, स्टक कर जाएँगे और ब्लड के हमारे फ्लो को ये या हम लोग कह सकते हैं लॉस को प्रिवेंट करेंगे, है ना। उसके बाद जैसे आप देखते हो कहीं पर कट गया, कुछ देर के लिए हम वहाँ पर दबा के रखें, फिर आफ्टर सम टाइम लगभग थ्री से फाइव मिनट के बाद आप क्या देखते हैं, वहाँ पर हमारा क्या हो गया, क्लॉट बन गया। तो एक डार्क आप स्लरी टाइप का थिक देखते होंगे, क्लॉट बन जाता है। उस क्लॉट के बेसिस में जो फॉर्मेशंस होंगे वो होते हैं हमारे प्लेटलेट्स के कारण। तो एक्सेसिव लॉस या डैमेज से बचा सकते हैं हमारे बॉडी में जो हमारे प्लेटलेट्स ब्लड का पार्ट्स होते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे डब्ल्यूबीसी, तो डब्ल्यूबीसी का बहुत सारा टाइप्स होता है, है ना। बेसिकली अगर नाम की मैं बात करूँ तो आप नाम याद रखेंगे सिर्फ, हम लोग बात करते हैं न्यूट्रोफिल्स, है ना, हम लोग बात करते हैं मोनोसाइट, हम लोग बात कर सकते हैं इसिनोफिल्स, हम लोग बात कर सकते हैं लिम्फोसाइट और बेसोफिल्स की। ये सब डब्ल्यूबीसी के टाइप्स हैं जो अलग-अलग रिएक्शंस में हेल्प करते हैं अलग-अलग तरीके से, जैसे एलर्जी वगैरह हो गया या कोई तरह का इम्यून सिस्टम हमारा डेवलप करना या फिर किसी तरह का पैथोजेंस हमारे बॉडी में आ गया, तो हर मतलब पैथोजेंस के लिए किल करने के लिए हमारे पास क्या है, अलग-अलग डब्ल्यूबीसी के टाइप्स वाले सोल्जर हैं जो आपके बॉडी को, हमारे बॉडी को एक इम्यून प्रोवाइड कर पा रहा है। क्लियर है फ्रेंड्स? तो ये हो गई बात ब्लड की। अब मैंने आपको शुरुआत में ही बताया जो ब्लड्स होते हैं ह्यूमंस में बेसिकली वो फ्लो करते हैं एक कॉन्फाइंड वेसल्स में। जी हाँ, तो वेसल्स हमारा क्या होगा सर? तो आप ये याद कीजिए, मैंने अभी क्या बताया कि ब्लड में एक पिगमेंट है, नाम है हीमोग्लोबिन, और हीमोग्लोबिन हमारे दोनों रेस्पिरेटरी गैसेस से बाइंड करते हैं, that is oxygen and carbon dioxide. तो क्या ये सेम पाथवे या सेम वेसल्स में फ्लो करेंगे? तो आंसर आता है नहीं, ये दोनों अलग-अलग हमारे वेसल्स में क्या होंगे, ट्रांसपोर्ट करेंगे। तो उस बेसिस पे हमने क्या किया, दो टाइप्स के आपको पढ़ने हैं blood vessels, that is arteries and veins पढ़ने हैं आपको। What is the meaning of arteries? अगर हम लोग आर्टरीज की बात करें फ्रेंड्स, तो पहले आप ये समझ लीजिए ब्लड वेसल्स क्या है, एक ट्यूब है जो पूरे बॉडीज में क्या होता है, डिस्ट्रीब्यूटेड होता है, और हम लोग कह सकते हैं ईच एंड एवरी सेल्स जो है डायरेक्टली और इनडायरेक्टली कनेक्टेड है हमारे ब्लड से, है ना, दैट इज ब्लड वेसल से। तो अब ये सोचिए, तो जितने भी बॉडी पार्ट्स होंगे, ट्रिलियंस ऑफ सेल्स हैं, इतने छोटे-छोटे सेल्स भी हमारे डायरेक्टली और इनडायरेक्टली ब्लड से कनेक्टेड है। तो आप यहाँ से कह सकते हैं जो ब्लड वेसल्स हो गए वो हो गए थ्री टाइप्स के। नंबर वन आर्टरी ले लीजिए, नंबर टू वेन्स की बात करेंगे, नंबर थ्री हम लोग बात करेंगे कैपिलरीज की। अब ये आर्टरीज क्या होता है ये समझिए। अब हमारा जो ब्लड है उसके फंक्शन के बेसिस पे, दैट इज फंक्शंस क्या मैंने बताया, ऑक्सीजन का TRANSPORTATION, न्यूट्रिशन का TRANSPORTATION बताया मैंने आपको। तो ये फंक्शन के बेसिस पे हम लोग बात करेंगे डिफरेंट टाइप का ब्लड वेसल्स भी, और उसके अंदर का जो कंपोनेंट्स है ब्लड, दैट इज आरबीसी, कैसे बाइंड करेगा, ये सब बात करेंगे। तो आइए हम लोग शुरुआत करते हैं सबसे पहला आर्टरीज की। आप ये डायग्राम देख सकते हैं, आर्टरीज कैसा कलर दिख रहा है आपको? रेड दिख रहा है। और आपको वेन्स कैसा दिख रहा है? ब्लू इस टाइप का दिख रहा है। इसका मतलब क्या हो गया? ये दो कलर से क्यों दिखाए हैं सर? क्या हमारे बॉडी में दो कलर्स के होते हैं? तो कलर्स को डिफ्रेंशिएट करने के लिए आपको बताया गया है फ्रेंड्स। आप ये देखेंगे जो हमारा आर्टरी होता है वो बेसिकली याद रखेंगे ट्रांसपोर्ट करता है ऑक्सीजन रिच ब्लड को। दैट इज जो हमारा बॉडी में ब्लड है, याद रखिए उसका फंक्शंस क्या है, ऑक्सीजन भी ट्रांसपोर्ट करना है, और फंक्शंस क्या है, CO2 भी ट्रांसपोर्ट करना है। तो जो ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट की हम लोग बात करेंगे वो बेसिकली किससे हो गया, आर्टरी से हो गया। और CO2 की हम लोग बात करेंगे TRANSPORTATION, ये कहां से हो गया, वेन से हो गया। अब आप कह सकते हैं सर ये O2 और CO2 आया कहां से? तो O2 जो हम लोग इनहेल किए और CO2 जो हमारे बॉडीज में, जो सेल्स में हमारे क्या होते हैं, जो कार्बोहाइड्रेट हम लोग ईट करते हैं, जो भी हम लोग फूड पार्टिकल्स ईट किए हैं वो ब्रेक होते हैं और क्या रिलीज करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड। ये आप पढ़ेंगे और आप जब रेस्पिरेशन पढ़े होंगे तो आपको मैं बताया हूं कि ये हमारा CO2 क्या होता है, each and every cells produce CO2 with the help of mitochondria, है ना। अगर आप देखिए यहां से थोड़ी सी बात करते हैं तो आर्टरी क्या हो गई। अब ये आपको पूरा का पूरा सिस्टमेटिक डायग्राम बताएंगे कैसे ये हार्ट से कनेक्टेड है, इस पे बात करेंगे। बट बेसिकली अभी हम लोग क्या करते हैं, आर्टरी और वेन की डिफरेंशिएट बेसिस पे बात करते हैं। तो सबसे पहला आर्टरी क्या होता है, ये हमारा कैरी करता है ऑक्सीजनेटेड ब्लड। अब ऑक्सीजनेटेड ब्लड, अब से क्वेश्चन पूछा जाता है कहां से कहां तक, है ना, फ्रॉम वेयर टू वेयर। अब यहां पर समझिए तो हम लोग बात कर सकते हैं जैसे कि हार्ट ले लेते हैं एग्जांपल में, तो हार्ट क्या करता है, ये पंप करता है ब्लड को। मैं भी बताऊंगा थोड़ा सा आगे आपको। तो जब हार्ट क्या किया, पंप किया ब्लड को, तो ब्लड कैसा था, ऑक्सीजनेटेड, ठीक है। तो ऑक्सीजनेटेड ब्लड पंप किया कहां से, from heart to the cell and tissue of the bodies. इस तरह से आप समझ सकते हैं, द ब्लड कैरी, है ना, फ्रॉम हार्ट टू टिश्यू, ये याद रखेंगे थ्रू आर्टरी, है ना। उसी तरह से हम लोग वेन की बात करेंगे, वेन कैरी करता है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। अब डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कहां पे, तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड की मैं बात कर रहा हूं, मतलब जो आरबीसी होंगे ब्लड के उसमें क्या होंगे, कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा होंगे, रिच होंगे, तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। अब वो कहां प्रोड्यूस है, टिश्यू। अब ये टिश्यू से ब्लड कहां जाएगा, तो हार्ट के पास, किस लिए, प्यूरिफिकेशन के लिए। तो हम लोग कह सकते हैं वेन, है ना, carry deoxygenated blood from cells और टिश्यू टू द हार्ट, ये याद रखेंगे टू द हार्ट। अब यहाँ से बताइए, मैंने अभी आपको क्या बताया कि जो ब्लड का फ्लो होता है हमारे बॉडी में वो एक कन्फाइंड क्लोज्ड वेसल्स में होता है, होता है ना। तो सर आर्टरी और वेन आपस में क्या दोनों यूनाइटेड हैं, जुड़े हुए हैं, तो हम बोल सकते हैं यस, बट उसके बीच का मीडियम को जो दोनों को कनेक्ट करता है हम उसकी बात करेंगे तो उसको क्या बोलते हैं फ्रेंड्स, कैपिलरीज। आप ये याद रखेंगे कैपिलरीज क्या होता है, ये स्मॉलेस्ट ब्लड वेसल्स है हमारे बॉडी के। ये मोस्ट इनका फंक्शंस क्या है, ये फंक्शन से एक्सचेंज करते हैं मटेरियल को between the circulations and cell. Circulations कहने का मतलब क्या हो गया, अब ये डायग्राम में देख सकते हैं, ये क्या हो गया आर्टरी वेसिस, इधर क्या हो गया आपका वेन हो गया। आर्टरी से छोटा होता है आर्टेरियोल, दैट इज ब्रांचिंग होगी, है ना। अब यहाँ से देखिए, अब वेन से छोटा क्या हो गया, वेन्यूल हो गया, दैट इज ब्रांचिंग। अब इसके बीच में जो एक्सचेंज होगा मटेरियल्स का, वो एक्सचेंज हो जाएगा हमारा कैपिलरीज के पास। तो कैपिलरीज जो है वो फाइन नेटवर्क है that make a easy pathway for diffusion of materials due to increase in surface area. जितना ज्यादा सरफेस एरिया यहाँ पर इंक्रीजेज है, इसके कारण से इजीली हम लोग कह सकते हैं एक्सचेंज हो जाएगा मटेरियल्स का from artery to vein and from vein to artery. अब इसमें बेसिकली आपको याद रखना है कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन। क्लियर है? तो ये पूरा का पूरा फंक्शन जो था वो ब्लड वेसल्स का था। अब यहाँ पर समझिए एक चीज और, होता क्या है कि जब हार्ट पंप करता है ब्लड को तो उसमें प्रेशर ज्यादा होते हैं, तो वो आर्टरी में प्रेशर ज्यादा होगा। दैट्स वाई जो हम लोग बात करते हैं ल्यूमेन का, दैट इज इनके बीच के जो होल्स हैं वो छोटे होते हैं और जो आउटर लेयर है वो क्या होता है, थिक होता है। तो हम लोग कह सकते हैं wall of artery is thick, wall of artery is thick होगा। क्लियर है? अब यहाँ से हम लोग बात कर सकते हैं वेन्स का। वेन्स में क्या होते हैं, प्रेशर थोड़ा कम हो जाता है, बॉडी में फ्रिक्शंस है, तो प्रेशर जब कम हो जाएगा तो इसके वाल जो होंगे, वॉल ऑफ वेन इज, हम लोग थिन वर्ड यूज कर सकते हैं। अब देखिए जैसे हम लोग बात करते हैं, एक तो ये याद रखेंगे, दूसरा याद क्या रखेंगे, जब जो हमारा हार्ट ब्लड को पंप करता है तो पूरे बॉडी में ट्रांसपोर्ट हो गया। दैट इज अगर हम लोग बात करते हैं तो क्या आर्टरी में वाल्व होने चाहिए? वाल्व का मतलब होता है इस तरह से इसमें क्या है, ये मसल्स फाइबर प्रेजेंट हैं जो क्या करते हैं ब्लड के डायरेक्शन को भी मेंटेन करते हैं। ठीक है, तो इसमें क्या होंगे, हम लोग लिख सकते हैं no valve present in artery, और वेन में क्या लिखेंगे, valve is present, वाल्व इज प्रेजेंट, और जो प्रेजेंट होते हैं वो इस डायरेक्शन में होते हैं ताकि वो क्या कर ले, प्रिवेंट कर सके बैक फ्लो को। इसका मतलब ऐसे समझिए, अगर मैं हाथ को ऐसे रखा हूं, आप ऊपर से प्रेशर लगाएंगे तो इजीली क्या होगा, ओपन हो जाएगा, और मैं अगर ऐसे रखा हूं, आप नीचे से लगाएंगे तो क्या होगा, ये बंद हो जाएगा। दैट इज हमारा जो ब्लड है, हार्ट जब पंप किया तो पूरे बॉडी में इजीली चला गया। अब क्या होता है, हमारा बॉडी वापस कलेक्ट करके ब्लड को हार्ट में लाता है। तो इसमें कैसे होंगे, तो जो हमारे पैर हो गए, लिम्स हो गए, उनके ब्लड ऊपर आए, फिर वहां से हमारा अपर पार्ट में, फिर अपर पार्ट से हमारा स्टमक पार्ट में, फिर फाइनली हमारे हार्ट्स में। तो वन स्टेप बाय स्टेप करके क्या हो गया, ब्लड पूरा का पूरा हमारे बॉडी का इस तरह से सर्कुलेट होता है। तो ये याद रखेंगे, जो आर्टरी और वेन्स होते हैं उनके वाल का और ल्यूमेन का थिकनेस बहुत ही जरूरी है, आपके एनसीईआरटी में दिया हुआ है। अब देखिए ये मेजर पार्ट हमने क्या किया, ब्लड भी पढ़ लिया, हमने वेसल्स पढ़ लिया। अब सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है पढ़ना हार्ट। आप ये समझिए, अगर आपके घर में क्या है, अगर मोटर लगे हुए हैं ना, पानी क्या हो रहा है, पूरे हर रूम में डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, क्लियर है। तो पाइप भी चाहिए, फ्लूइड के लिए वाटर भी चाहिए, बट अगर पंपिंग ऑर्गन ना हो, दैट इज हमारा ग्राउंड से जो वाटर है वो हमारा क्या हो, स्टोरेज टैंकी तक ना पहुंचे, तो कैसे होगा? तो इसके लिए क्या करना होता है, एक मोस्ट एफिशिएंट हमारा पंपिंग चाहिए कि नहीं चाहिए, बिल्कुल चाहिए। तो हम लोग यहाँ से बात करेंगे हार्ट की। अगर हम लोग हार्ट की बात करते हैं वो कैसा होता है, तो याद रखिए ये कोई बोन्स का बना हुआ नहीं है, ये कैसे का बना हुआ है, ये बना हुआ है मसल्स का। तो heart is the muscular organ in animals that pumps the blood through the vessels. अब सोचिए जब ब्लड को पंप किए तो ये पूरे वेसल्स में क्या हो गया, डिस्ट्रीब्यूट हुआ, क्लियर है। अब यहां से हम लोग बात कर सकते हैं हार्ट्स में कितने होते हैं, आप यहाँ डायग्राम देख सकते हैं। तो हार्ट्स में हमारे चैम्बर हो गए चार, ठीक है। अगर ह्यूमंस की बात करें तो फ्रेंड्स, अगर लोअर ऑर्गेनिज्म और लोअर ऑर्गेनिज्म दैट मींस अगर फिश की बात करें, अगर हम लोग बर्ड्स की बात करें तो बर्ड्स में भी चार होंगे, रेप्टाइल्स में कम हो जाते हैं, बर्ड्स में दो, हाँ सॉरी फिश में दो हो जाएंगे, बर्ड्स तो हमारे ह्यूमन की तरह ही। तो हम लोग क्या देखते हैं, अलग अलग ऑर्गेनिज्म में अलग अलग चैम्बर्स हैं हार्ट के। बट याद रखिए ह्यूमंस में कितने हैं, चार चैम्बर याद रखने हैं आपको, और चार चैम्बर में अपर टू चैम्बर्स आप यहाँ पर देख पाएंगे। ये अपर दो चैम्बर्स हैं, हम लोग बात करते हैं उसको क्या बोलते हैं, ऑरिकल और एट्रिया। तो हम लोग यहाँ पर लिख देंगे ऑरिकल, क्लियर है। और नीचे का दोनों चैम्बर को क्या बोलते हैं हम लोग, वेंट्रिकल, क्लियर है। अब आप ये देखिए, तो ये हम लोग बात करते हैं सर दो है, तो हम लोग अगर एक को मेंशन करेंगे तो कैसे करेंगे, तो आप लिखेंगे लेफ्ट और राइट। अब आप देखिए हमारा हाथ इधर क्या है, राइट है, तो बोर्ड पे क्या हो जाएगा, ये लेफ्ट हो जाएगा। तो इधर क्या लिख देंगे आप, <clears throat> इस तरह से अगर हमारा क्या हो गया, ये राइट है तो ये हो गया आपका लेफ्ट, और ये क्या हो जाएगा राइट, ये क्या हो जाएगा इधर लेफ्ट, और ये क्या हो जाएगा राइट। तो हम लोग बात करेंगे लेफ्ट ऑरिकल, हम लोग बात करेंगे राइट ऑरिकल, हम लोग बात करेंगे लेफ्ट वेंट्रिकल, फिर हम लोग बात करेंगे राइट वेंट्रिकल। इस तरह से चार चैम्बर्स होंगे हमारे हार्ट में। अब यहाँ से बात आती है, ये जो चार चैम्बर में अपर दो चैम्बर है, ऑरिकल तो सिंगुलर, अगर प्लूरल की बात करें एक साथ तो एट्रिया बात करेंगे, और नीचे की अगर लोअर बात करेंगे तो वेंट्रिकल्स की बात करेंगे। क्लियर है फ्रेंड्स? अब ये सोचिए कि सर ये चार चैम्बर का जरूरत क्यों है, एक ही चैम्बर से तो काम बन जाता है। तो एक ही चैम्बर से काम बन जाएगा, बट जो हमारा सेपरेशन होना चाहिए ब्लड का, that is oxygenated and deoxygenated blood, वो नहीं हो पाएगा एफिशिएंटली। और हमारे बॉडीज में क्या चाहिए, ऑक्सीजन बहुत चाहिए एनर्जी जनरेट करने के लिए। तो उसके कारण से हम लोग क्या करेंगे, मोस्ट एफिशिएंट इवॉल्व्ड ऑर्गन है हमारा बॉडी में, दैट इज हार्ट। तो ये क्या देखेंगे, इसमें चार चैम्बर, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। So the separation of oxygen and deoxygenated blood takes place. अब यहाँ पर सोचिए ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैसे सेपरेट होंगे, हम लोग इसकी बात करेंगे। क्लियर है? और जो सबसे बड़ा बात है, पंपिंग के लिए एक वर्ड यूज करेंगे, कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन। तो जो हमारा हार्ट होता है, जब हम लोग बात करते हैं जो मस्कुलर वाल चैम्बर्स हैं इसके, वो मसल्स के बने तो बने होते हैं, और जो मसल्स है वो कॉन्ट्रैक्ट करेंगे और रिलैक्स करेंगे, जिसके कारण से एक मैकेनिकल फोर्स डेवलप्ड होगा, और ये मैकेनिकल फोर्स काफी है हमारे पूरे बॉडी में ब्लड के सर्कुलेशन के लिए। तो फ्रेंड्स हम लोग अगले क्लास में बात करेंगे किस प्रकार से ये चार चैम्बर से हमारा ब्लड फ्लो होगा, और जो आपका बेसिक टर्म है heart beat, pulse rate, stethoscope, ये सब हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट चैप्टर में। तब तक के लिए थैंक यू सो मच। आपका कोई भी क्वेश्चन हो, डाउट हो तो आप जरूर कमेंट कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। Okay, bye.